एगलेस बिना बटर का, बिना बीटर का आज हम बना रहे TuttiFruttiCake. तो hello everyone, Reshma's tasty food में आप सबका स्वागत है। आज जो हम टी टाइम केक बनाने वाले हैं, टी टाइम केक और मफिन्स डेंस होते हैं, वो स्पॉन्जी नहीं होते, और जिस पर हम फ्रोस्टिंग करते हैं यानी कि कप केक और हमारे फ्रोस्टिंग वाले आइस केक स्पॉन्जी होते हैं, दोनों में एक डिफरेंस होता है। तो एक केक बहुत ही मॉइस्ट और टेस्टी था। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाजू में बेल आइकॉन है उसे भी दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारी तुटी फ्रुटी Eggless केक की Recipe. यहाँ पर मैंने मोल्ड को इस तरह से बटर पेपर से कवर किया है और ये है दही। तो मैंने दही लिया है यहाँ पर 125 ग्राम, उसमें मैंने पीसी हुई चीनी डाली है 50 ग्राम। अब इसे हम हैंड विक से ही मिक्स करेंगे अच्छे से। दही गाढ़ा और फ्रेश होना ज़रूरी है, अगर आप घर का भी यूज़ करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन वो गाढ़ा होना चाहिए। अब इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब इसमें डालेंगे हम बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा डाला है मैंने वन फोर टी एस पी इतना, और बेकिंग पाउडर मैंने पहले डाली है हाफ टी एस पी इतनी, और उसके बाद मैंने वन फोर टी एस पी से मेजर करके डाली है वन एट टी एस पी इतनी। Ingredients की क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डालने के बाद मैंने फिर से हैंड विक से मिक्स कर दिया है और उस बाउल को हमने पाँच मिनट बाजू में रख दिया है। अब दूसरे बाउल में मैंने लिया है मैदा। तो मैदा है सौ ग्राम। Ingredients आप अच्छे से क्वांटिटी जो है वो मेजर करके ही लीजिए, कम ज़्यादा होगा तो टेक्सचर में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस भी आ सकता है। तो छन्नी से यहाँ पर मैंने मैदा भी छान लिया है। हमेशा ड्राई Ingredients को छान के लीजिएगा। अब इस मैदे में हम डालेंगे तुटी फ्रुटी। तो थोड़ी सी तुटी फ्रुटी मैंने ऊपर से डालने के लिए रख दी है। तुटी फ्रुटी इस तरह से डालने से सिर्फ वो नीचे जाकर नहीं बैठेगी, तो पूरे केक में अच्छे से फैल जाएगी। और उसी के साथ मैंने यहाँ पर डाला है दो पिंच इतना नमक। अब ये मैदा तुटी फ्रुटी इस हम दही वाले बाउल में डालेंगे, लेकिन उससे पहले इसमें हम डालेंगे तेल। तो तेल यहाँ पर मैंने लिया है 65 ग्राम, करीब छः टेबलस्पून इतना ही तेल है, फिर भी आप मेजर करके ले सकते हैं। TuttifruttiCake है तो इसमें Essence जाएंगे। तो पहले मैंने डाला है यहाँ पर Vanilla Essence, उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है Orange Essence, और यहाँ पर मैंने डाला है pineapple का इमल्शन। आप इमल्शन के अलावा अगर Essence भी डालो तो फिर भी इसमें आप थोड़ा सा येलो कलर डाल दो। अब हम धीरे धीरे मैदा डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। अगर आप पैन में बेक करते हो तो पैन को उस 10 मिनट के लिए आपको प्री हीट करना होगा, और ओवन में करते हो तो ओवन में भी। दोनों हीट ऑन रखनी है और टेम्परेचर होगा 180 डिग्री रखना है आपको मिडल रैक पर ही।
इसे तो मैंने बेक किया है ओवन में और मुझे लगे हैं थर्टी मिनट। जब आपकी टूथपिक क्लीन निकल आए तब तक आप इसे बेक कीजिएगा। तो इस तरह ये बैटर पतला नहीं होता तो गाढ़ा ही होता है। तो इस बैटर को मैंने टीन में डाल दिया है और ये टीन है पाव किलो के केक का। इस टीन का डायमीटर है पाँच इंच। तो इसे मैंने टैप कर दिया है। ऊपर से हम फिर से तुटी फ्रुटी डालेंगे। तुटी फ्रुटी केक है तो अच्छी खासी तुटी फ्रुटी मैंने डाल दी है। आप ड्राई फ्रूट के साथ भी इसे बना सकते हो। इसके मफिन्स भी बनते हैं तो आप इसे मफिन्स की जो मोल्ड होते हैं उसमें भी बना सकते हो। तुटी फ्रुटी को मैंने थोड़ा सा प्रेस कर दिया है। अब इसे हम बेक करेंगे। थर्टी मिनट में बेक हो गया। इसके बाद मैंने इसे पूरा ठंडा किया। अब ठंडा होने के बाद ही इसे अनमोल्ड कीजिए, तभी वो अच्छे से निकल आएगा। अब इसका जो बटर पेपर है इसे भी मैंने रिमूव कर दिया है। तो इस तरह बनता है EgglessTeaTimeCake, कहे आप इसे या फिर मफिन्स भी कह सकते हैं। आप इसे किसी भी फ्लेवर के साथ बिना टूटी फ्रूटी के भी बना सकते हो। अगर आपको Recipe अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।